तो बच्चों, आज की क्लास में हम लोग हमारा एक नया कॉन्सेप्ट स्टार्ट, नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसका नाम है risk assessment and internal control, जिसका नाम है risk assessment and internal control. Very important chapter, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। मैंने आप बच्चों से कहा भी था कि chapter number 1, 2, 3 and 4 आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर होंगे। मतलब इनफैक्ट अगर मैं बात करूं और किसी को ऑडिटिंग में पास होना है तो स्टार्ट सिर्फ ये चार चैप्टर पढ़ के जाओ और यहीं से आपको पासिंग मार्क्स मिल जाएंगे। ये इतने इंपॉर्टेंट चैप्टर हैं। तो अगर मैं बात करूं इस चैप्टर की, तो ये चैप्टर मेरे लिए एग्जाम में पूछा गया था लास्ट अटेम्प्ट में 7 मार्क्स का। 7 मार्क्स का ये चैप्टर हमारे लिए पूछा गया था लास्ट एग्जाम में। तो ये आपके लिए है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तो इसको प्लीज़ पढ़ना बहुत अच्छे से, ठीक है, क्योंकि आगे जितने भी चैप्टर आप पढ़ने वाले हो हर चैप्टर में आपको risk assessment या इन शब्दों का प्रयोग करेंगे, तो बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। 7 मार्क्स का आपको लास्ट एग्जाम में पूछा गया था, तो ऑफकोर्स ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो बहुत अच्छे से इसको पढ़ना है आप लोगों को, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है, ये चैप्टर का नाम है हमारा risk assessment and internal control. Risk assessment and internal control. तो अब मैं इस चैप्टर को 2 पार्ट्स में कैटेगराइज कर देती हूँ, ठीक है। फर्स्ट पार्ट जो होगा हमारा ये है risk assessment का। फर्स्ट पार्ट में हम लोग पढ़ने वाले हैं risk assessment के बारे में कि what is the meaning of risk assessment. And second lecture में हम लोग पढ़ने वाले हैं internal control के बारे में। हालांकि ये चैप्टर के बारे में आपको अगर मैं कुछ भी ना बताऊं तब भी चलेगा। internal control क्या होता है, एक ऑर्गेनाइजेशन में मैनेजमेंट किस तरीके से काम को करता है, उसे कैसे करना चाहिए, यही internal control है। और इंटरनल ऑडिटिंग के बारे में फिर बाद में बात करते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट हम लोग फिलहाल आज के लिए स्टार्ट करते हैं risk assessment, ठीक है। तो ये risk assessment है क्या, risk assessment है क्या बेटा? जब कोई भी पर्सन, कोई भी पर्सन जब किसी भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी ऑडिटर किसी ऑर्गेनाइजेशन में जब वो ऑडिटिंग करने के लिए जाता है तो फर्स्ट ऑफ ऑल वो उस एंटिटी के बारे में समझता है, उस एंटिटी के बारे में समझता है और देखता है कि उस एंटिटी में कितने रिस्क हैं, कैसे कैसे रिस्क हैं, और उसके अकॉर्डिंग वो अपना प्रोसीजर परफॉर्म करता है। तो first of all auditor auditing किसी भी क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन में जाता है तो वहाँ पे वो देखता है कि यह ऑर्गेनाइजेशन में रिस्क कौन सा है, किस तरीके का रिस्क ज़्यादा है, और फिर उसके अकॉर्डिंग वो सिग्निफिकेंट ऑडिट प्रोसीजर को परफॉर्म करता है।
तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आता है कि risk assessment, ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहले ऑडिटर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को जब ज्वाइन करेगा तो वो देखेगा कि वहाँ पे कितना रिस्क है। तो risk assessment करने के लिए ध्यान दीजिएगा। अब ma'am auditor first of all जाएगा तो वो रिस्क को एसेस करेगा। मैम किस तरीके के रिस्क की बात कर रहे हो, कौन से रिस्क की बात कर रहे हो? बेटे मैं बात कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ ऑडिट रिस्क के बारे में। मैं बात कर रही हूँ ऑडिट रिस्क के बारे में कि एक ऑर्गेनाइजेशन में जब ऑडिटर जाता है ऑडिटिंग को करने के लिए तो वहाँ पे ऑडिटिंग रिस्क होते हैं। Auditing risk, ma'am audit risk का मतलब क्या होता है बेटा? ऑडिट रिस्क का मतलब risk of giving inappropriate opinion, risk of giving inappropriate opinion, कि ऑडिटर जब क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन में जाता है जब ऑडिटिंग करने के लिए तो एक ऑडिट रिस्क होता है। मैम कैसा ऑडिट रिस्क? ऑडिट रिस्क कि अगर हम ऑडिटिंग को कर रहे हैं तो ऑडिटिंग को करते समय कहीं मैं इनअप्रोप्रिएट ओपिनियन ना दे दूं, कहीं मैं गलत ओपिनियन ना दे दूं, इस चीज का रिस्क होता है ऑडिटर के पास। मैम ये रिस्क क्यों अराइज होता है, देखिएगा ध्यान से। तो अगर मैं ऑडिट रिस्क की बात करूं तो ऑडिट रिस्क को टू पार्ट्स में कैटेगराइज कर दिया। आपके एक बुक में, मॉड्यूल में पहला ही क्वेश्चन है ये, what is the meaning of audit risk, audit risk क्या है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। तो यहाँ से आपको ऑब-, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बन सकता है, ध्यान दीजिएगा। मैंने यहाँ पे कुछ बातों को कर रखा है, देखिएगा ध्यान से। ऑडिट रिस्क का मतलब क्या? ऑडिट रिस्क का मतलब इनअप्रोप्रिएट ओपिनियन का देना, ठीक है। अच्छा, ऑडिट रिस्क की बात करें तो ये ऑडिट रिस्क किन किन चीजों का कॉम्बिनेशन होता है, ऑडिट रिस्क क्यों अराइज हो सकता है? सोचो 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 सोचो, ऑडिट रिस्क क्यों अराइज हो सकता है? Some inherent limitations, some inherent limitations, तो जिसकी वजह से इनहेरेंट रिस्क अराइज हो जाता है। Okay ma'am, some control risk, auditor client organisation में ऑडिटिंग के लिए गया, वहाँ इंटरनल कंट्रोल अच्छा नहीं है तो कुछ कंट्रोल रिस्क अराइज हो सकता है। एंड डिटेक्शन, हो सकता है कि ऑडिटर ने जब ऑडिटिंग की तो किसी रिस्क को वो डिटेक्ट ना कर पाया हो। समझना फिर से ध्यान से, चैप्टर पढ़ रहे हैं risk assessment and internal control, तो फर्स्ट पार्ट हम लोग पढ़ रहे हैं risk assessment. Risk assessment की बात करूं तो risk assessment में सबसे मेरे पास किस चीज का रिस्क, कौन से रिस्क को एसेस करने की बात मैं कर रही हूँ? रिस्क तो बहुत सारे होते हैं, मैं ऑडिटिंग पढ़ रही हूँ तो मैं ऑडिट रिस्क को एसेस करने की बात कर रही हूँ। मैम ये ऑडिट रिस्क क्या होते हैं बेटे? ऑडिट रिस्क हो सकते हैं, ऑडिट रिस्क क्यों अराइज होते हैं? एक ऑडिटर इनअप्रोप्रिएट ओपिनियन कब देगा? Some inherent limitations, inherent risk हो सकते हैं, सम कंट्रोल रिस्क, मैनेजमेंट ने काम ठीक से नहीं किया उस वजह से रिस्क हो सकते हैं, या फिर ऑडिटर ने ऑडिट प्रोसीजर को फॉलो किया, लेकिन ऑडिट प्रोसीजर को फॉलो करने पे भी कुछ रिस्क अराइज हो गए, कहीं ना कहीं कोई मिस्टेक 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 हो गई है और कहीं ना कहीं कोई एरिया छूट गया, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो मैंने कहा ऑडिट रिस्क में कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं, जल्दी से बताना। ऑडिट रिस्क में कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं? इनहेरेंट रिस्क भी होता है, कंट्रोल रिस्क भी होता है और डिटेक्शन रिस्क भी होता है। प्लीज ये बात को ध्यान रखना, ठीक है मैम। तो अगर मैं बात करूं तो ऑडिटर जब ऑडिट करने के लिए जाता है तो ऑडिट रिस्क अराइज होता है। ऑडिट रिस्क को अगर मैं बात करूं फर्दर तो मैंने इसको टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया। एक तो हमारे पास रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट, एक तो अराइज होता है रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट, ठीक है। एक तो रिस्क अराइज होता है risk of material misstatement. Ma'am ये कौन सा रिस्क होता है? Risk of material misstatement related होता है कि क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन में जब ऑडिटर ऑडिटिंग करने के लिए जाता है तो हो सकता है कि वहाँ का जो इंटरनल कंट्रोल सिस्टम हो वो अच्छा ना हो या इंटरनल कंट्रोल सिस्टम हो ही ना। तो इस चीज़ की वजह से जो रिस्क, इस चीज़ की वजह से कहीं ना कहीं मेरे को कुछ मटेरियल मिसस्टेटमेंट होने के चांसेस होते हैं, तो इसको बोलते हैं रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट। तो आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि risk of material misstatement means option A inherent risk, option B control risk, option C inherent and control risk and option D inherent and detection risk. तो आपको यहाँ से एमसीक्यूज पूछ सकते हैं, ठीक है, तो ध्यान रखना। तो अगर मैं बात करूँ तो ऑडिट रिस्क की मैं बात करूँ तो ऑडिट रिस्क को हमने दो पार्ट्स में कैटेगराइज किया, risk of material misstatement and detection risk. तो ऑडिटर के पास दो तरीके के रिस्क अराइज होते हैं। ऑडिटर जब ऑडिटिंग करने के लिए जाता है तो देखो रिस्क तो क्या है, inherent risk, control risk and detection risk, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं तो इसको मैंने टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया, ठीक है। तो मैंने कहा ऑडिटर को रिस्क होते हैं रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट कि हो सकता है क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन में बुक्स ऑफ अकाउंट सही ना बने हो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही ना बने हो, ठीक है। और एक होता है डिटेक्शन रिस्क। डिटेक्शन रिस्क का मतलब हो सकता है ऑडिटर ने ऑडिटिंग को जो किया वो ऑडिटिंग को उसने ठीक तरीके से नहीं किया, जो ऑडिट प्रोसीजर, ऑडिटर जब ऑर्गेनाइजेशन में जाता है, क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन में जाता है, तो उसकी पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो उस क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन के, अ, चीज़ों को समझे, क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन को, एनवायरनमेंट को समझे। तो एनवायरनमेंट को ना समझने पे रिस्क हो जाते हैं, risk of material misstatement. Environment को समझ के जो उसने ऑडिट को करने के लिए जो ऑडिट प्रोसीजर ऑप्ट किए, वो ऑडिट प्रोसीजर जब ठीक से अच्छे नहीं होते तो उनके उस केस में हमारे पास डिटेक्शन रिस्क अराइज होता है। एक बार हम फिर से देखते हैं, हम पढ़ रहे हैं chapter risk assessment procedure. Risk assessment में मैं first risk assessment, risk assessment किस चीज़ के रिस्क असेसमेंट की बात करें मैम? ऑडिट रिस्क की। ऑडिट रिस्क को अगर मैं बात करूँ तो मैंने टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया, एक तो रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट और एक डिटेक्शन रिस्क। मैं अगर बात करूँ रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट की तो ये क्यों होता है?
ध्यान दीजिएगा, रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट कब अराइज होता है बेटे? Risk of material misstatement, risk of material misstatement related होता है इंटरनल कंट्रोल से। Risk of material misstatement related होता है इंटरनल कंट्रोल से। Risk of material misstatement related होता है इंटरनल कंट्रोल से। अच्छा, अब अगर रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट की हम बात करें तो हमने इसको टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया। एक तो हमने कहा कि ये होता है इनहेरेंट रिस्क, एक तो ये ध्यान दीजिएगा, मैंने रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट को टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया। तो पहले इसको मैंने कहा इनहेरेंट रिस्क, ऑडिटर को देखो हमारी जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स खराब है, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही नहीं बने हैं, तो क्या रीजन हो सकते हैं? पहला, कुछ इनहेरेंट रिस्क हो। इनहेरेंट रिस्क का मतलब मैंने आप लोगों को बताया था, कुछ ऐसे मिस्टेक्स जो जन-, जनरली नॉर्मली हो ही जानी है, ठीक है। इंसान का, ह्यूमन बीइंग का नेचर होता है मिस्टेक करने का। हो सकता है कि कोई मिस्टेक छूट गई, कुछ छूट गया हो, कोई एंट्री छूट गई हो, कोई फिगर गलत लिख दी गई हो, ऐसी कोई भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है। और दूसरा क्या, कंट्रोल रिस्क। दूसरा क्या, कंट्रोल रिस्क। हो सकता है कि कहीं गड़बड़ हो रही हो और हम उसको कंट्रोल ना कर पा रहे हो, ध्यान दीजिएगा। तो अगर मैं बात करूँ रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट, तो इसको मैं टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया, इनहेरेंट रिस्क और कंट्रोल रिस्क। आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जो आरएमएम है, जो आरएमएम है, RMM equal to what, RMM equal to what, तो आपको बताना पड़ेगा RMM equal to inherent risk and control risk. Ma'am ये इनहेरेंट रिस्क क्या होता है बेटा? इनहेरेंट रिस्क का मतलब होता है, देखो जब कोई मैं किसी ऑर्गेनाइजेशन में ऑडिटिंग करने के लिए जा रही हूँ और वहाँ का जो इंटरनल कंट्रोल सिस्टम है, किसी ऑर्गेनाइजेशन में जब ऑडिटिंग करने के लिए जा रही हूँ तो वहाँ का जो इंटरनल कंट्रोल सिस्टम है, क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन ने अपने इंटरनल कंट्रोल सिस्टम को बहुत बेहतर बना रखा है कि कहीं पे किसी भी चीज़ की गलती होने की संभावना नहीं है, कहीं पे कुछ भी गड़बड़ होने की संभावना नहीं है। ऑडिट क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन अपने स्टाफ के, अपने स्टाफ को अकाउंटेबिलिटी देता है अगर कुछ भी गलत होता है तो, और वो बोलता है कि आपको बताना पड़ेगा। बहुत सख्त है, पेनल्टी एंड प्रोसीजर बहुत सख्त लग-, लगा रखे हैं, इंटरनल कंट्रोल अच्छा है। अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनल कंट्रोल अच्छ-, अच्छा है तो यस ऑफ कोर्स उस ऑर्गेनाइजेशन में इनहेरेंट रिस्क कम हो जाएँगे। इसका मतलब है मैम किसी ऑर्गेनाइजेशन में अगर इन-, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम वीक है, internal control, sorry, internal control system है ही नहीं, किसी ऑर्गेनाइजेशन में अगर इंटरनल कंट्रोल सिस्टम है ही नहीं, मतलब वहाँ का जो इंटरनल कंट्रोल हो वो है ही नहीं, कोई देखने वाला ही नहीं है, तो यस ऑफ कोर्स हमारे पास इनहेरेंट रिस्क आ जाएँगे। मैंने किसी अकाउंटेंट को अकाउंटिंग करने के लिए, ऑडिटिंग करने के लिए कहा, मैंने किसी अकाउंटेंट को ऑडिट, अ, अकाउंटिंग करने के लिए कहा और उसके ऊपर कोई भी सुपरवाइजर नहीं है, तो ये ऑफ कोर्स अकाउंटेंट गलती करेगा। बट अगर अकाउंटेंट के ऊपर सुपरवाइजर होगा तो अकाउंटेंट गलती कम करेगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर मैं बात करूँ तो एक ऑर्गेनाइजेशन में इनहेरेंट रिस्क क्यों होते हैं? इसलिए होते हैं, अगर उस ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनल कंट्रोल नहीं होगा तो वहाँ पे इनहेरेंट रिस्क पैदा हो जाते हैं। एक ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे इंटरनल कंट्रोल नहीं होता है उस ऑर्गेनाइजेशन में इनहेरेंट रिस्क पैदा हो जाते हैं। और मैम कंट्रोल रिस्क क्या होता है? कंट्रोल रिस्क का मतलब बेटा इंटरनल कंट्रोल तो है, बट इंटरनल कंट्रोल ने जो पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स बना रखे हैं वो किसी काम के नहीं हैं, बेकार हो गए हैं। इसी वजह से वो मिस्टेक को प्रिवेंट नहीं कर पा रहे हैं, डिटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। इस वजह से रिस्क अराइज होते हैं, तो उनको बोलते हैं कंट्रोल रिस्क, मतलब हम कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। तो ध्यान दीजिएगा, अगर मैं बात करूँ, अगर मैं बात करूँ रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट, तो रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट दो तरीके के होंगे, एक होंगे इनहेरेंट रिस्क, दूसरे होंगे कंट्रोल रिस्क। इनहेरेंट रिस्क का मतलब बेटा रिलेटेड, ये दोनों ही जो रिस्क होते हैं, risk of material misstatement related होता है इंटरनल कंट्रोल से। तो अगर मैं बात करूँ इनहेरेंट रिस्क की, तो इनहेरेंट रिस्क रिलेटेड होता है इंटरनल कंट्रोल से। हाँ जी मैम, तो इनहेरेंट रिस्क क्यों अराइज होता है? इनहेरेंट रिस्क क्यों अराइज होता है बेटा? किसी ऑर्गेनाइजेशन में अगर इंटरनल कंट्रोल एग्जिस्ट नहीं करता है, इंटरनल कंट्रोल नहीं होता है, तो उस ऑर्गेनाइजेशन में इनहेरेंट रिस्क अराइज हो जाते हैं। Inherent risk related to not existence of internal control. Inherent risk related to internal control does not exist. अगर एक एंटिटी में इंटरनल कंट्रोल नहीं होता है तो बेटा उस एंटिटी में इनहेरेंट रिस्क होने की संभावना बढ़ जाती है। ध्यान दीजिएगा, non existence of internal control, non existence of internal control, ठीक है। तो जिसकी वजह से ऑडिटर असर्शन, ऑडिटर असर्शन नहीं दे पाता है और वहाँ पे मिसस्टेटमेंट हो जाती है। मैम ये असर्शन शब्द बहुत बार यूज होता है, ये असर्शन का मतलब क्या है लिखवा दो बेटा। असर्शन शब्द यूज होता है जैसे किसी ऑर्गेनाइजेशन में कोई, आ, कोई इन्वेंट्री, अगर मैं क्लोजिंग स्टॉक की बात करूँ, क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यूएशन में गलती है तो इसका मतलब है मैंने असर्शन गड़बड़ कर रखी है। मेजरमेंट, कोई कुछ परचेज होके आया कोई इन्वेंट्री, मैंने उसकी कैलकुलेशन नहीं की तो उसके लिए हमने, अ, मेजरमेंट सही नहीं की, तो ये क्या हो गया, ये असर्शन। क्लासिफिकेशन में गड़बड़ कर दी कि ये रेवेन्यू नेचर का है, कैपिटल नेचर का है। प्रेजेंट, प्रेजेंटेशन में जैसे कंटिजेंट लाइबिलिटी हमारे फुट बैलेंस हमारे फुटनोट्स में दी जाती है, हमने उसको वहाँ पे मेंशन नहीं किया, तो ये होती है असर्शन, ठीक है। तो ऑडिटर ने असर्शन पे मिस स्टेटमेंट कर दी, ठीक है, ध्यान देखना।
बेटा हम बात कर रहे हैं risk assessment की। risk assessment किस चीज़ का? ऑडिट रिस्क का। ऑडिट रिस्क की बात करूँ तो मैंने इसको टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया, risk of material misstatement and detection risk. मैंने ऑडिट रिस्क को टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया, risk of material misstatement and detection risk. Risk of material misstatement की बात करूं तो रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट को फर्दर टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया गया। कौन कौन सा? एक होता है हमारे पास इनहेरेंट रिस्क, दूसरा कंट्रोल रिस्क। इनहेरेंट रिस्क का मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन में जब इंटरनल कंट्रोल एग्जिस्ट ही नहीं करता है तो हमारे पास इनहेरेंट रिस्क अराइज हो जाता है। एक ऑर्गेनाइजेशन में जब इंटरनल कंट्रोल एग्जिस्ट ही नहीं करता है तो इनहेरेंट रिस्क अराइज हो जाता है। इनहेरेंट रिस्क किस चीज पे बेटा? असर्शन। असर्शन पे मिस स्टेटमेंट हो गई, असर्शन पे मिस स्टेटमेंट हो गई। मैं what is the meaning of assertion? Assertion का मतलब जैसे वैल्यूएशन, मेजरमेंट, क्लासिफिकेशन, प्रेजेंटेशन, इन चीजों पे हमने गड़बड़ी करके रखी हुई है, इसको हम लोग बोलते हैं असर्शन, ठीक है। फिर बात करते हैं ma'am what is the meaning of control risk. बेटा एक ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनल कंट्रोल तो एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन उस इंटरनल कंट्रोल ने जो पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स बनाए हैं उन पॉलिसीज एंड प्रोसीजर से कोई भी मटेरियल मिसस्टेटमेंट नहीं निकल के आ रही है, बाहर नहीं निकल रही, मतलब डिटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, प्रिवेंट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो इस चीज को हम क्या बोलते हैं? कंट्रोल रिस्क। मतलब यहाँ पे रिलेटेड इंटरनल कंट्रोल तो है, लेकिन इंटरनल कंट्रोल फेल हो गया, वो अपना काम ठीक से नहीं कर पाया। जब इंटरनल कंट्रोल फेल हो जाता है, जब इंटरनल कंट्रोल अपना काम ठीक से नहीं करता है, जब इंटरनल कंट्रोल ने जो पॉलिसीज एंड जो प्रोसीजर्स बनाए हैं वो पॉलिसीज एंड प्रोसीजर्स काम के नहीं होते हैं, उन पॉलिसीज एंड प्रोसीजर की वजह से भी बेटा रिस्क हो जाते हैं, तो इनको हम लोग बोलते हैं control risk. Ma'am for example, for example एक कंपनी है ए बी सी लिमिटेड। इस ए बी सी लिमिटेड ने के मैनेजमेंट, इस ए बी सी लिमिटेड ने मैनेजमेंट से कहा कि कोई भी पर्सन जो इन्वेंट्री परचेज करेगा वो एक mister X Y and Z, ये तीन डीलर है, इनसे परचेज करेगा। बट इस मैनेजमेंट में एक मिस्टर ए है, ये नालायक आदमी, ए नहीं मान लो एक मिस्टर पी है, ये नालायक आदमी क्या करता है बेटा, इसका ए, अ, ए, ए, मान लो इसका कोई रिलेटिव है, इसका कोई रिलेटिव है बेटा, ये अपने रिलेटिव से, मान लो इसका, मान लो इसके चाचा की दुकान है, मान लो इसके चाचा जी की दुकान है, तो ये अपने चाचा जी की दुकान से क्या करता है, हमेशा इन्वेंट्री कुछ माल परचेज कर लेता है। एक ए बी सी लिमिटेड है, उसने मैनेजमेंट से कहा है कि जो गुड्स परचेज किया जाएगा वो या तो एक्स से परचेज कर लो, वाई से परचेज कर लो या जेड से परचेज कर लो।
इस कंपनी का जो मैनेजमेंट है पी, इसने इसको इन्वेंट्री परचेज करना होता है, इसको रॉ मटेरियल परचेज करना होता है। ये नालायक ना एक्स से परचेज करता है, ना वाई से परचेज करता है, ना जेड से परचेज करता है। ये ये आदमी के चाचा जी की दुकान है, ये अपने चाचा जी की दुकान से गुड्स को परचेज करता है। तो ध्यान दीजिएगा, मैनेजमेंट ने पॉलिसी तो बनाई, मैनेजमेंट ने पॉलिसी तो बनाई कि हम रिलेटेड रिलेटिव पार्टी से ट्रांजेक्शन नहीं करेंगे, रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन नहीं करेंगे, बट ये जो नालायक पी है ये क्या कर रहा है, कंपनी की पॉलिसीज को फॉलो कहाँ कर रहा है, ये तो कह रहा है नहीं नहीं हम अपने चाचा जी को काम देंगे, उनको फायदा पहुंचाएँगे, हम उन्हीं से गुड्स परचेज करेंगे। तो ये क्या है, internal कंट्रोल। ध्यान दीजिएगा, मैनेजमेंट ने पॉलिसीज तो बनाई, मैनेजमेंट ने प्रोसीजर तो बताए बनाए, लेकिन एक्चुअल में वो प्रोसीजर इफेक्टिव नहीं है, वो पॉलिसीज इफेक्टिव नहीं है। तो जब हमारी इंटरनल कंट्रोल पॉलिसीज अच्छी नहीं होती हैं, जब वो इम्प्लीमेंट करो लेकिन वो उस वो रिजल्ट नहीं देती जो हमें चाहिए, तो यहाँ पे कौन सा रिस्क अराइज हो जाता है बेटा, यहाँ पे कंट्रोल रिस्क अराइज हो जाता है, यहाँ पे कंट्रोल रिस्क अराइज हो जाता है, ठीक है। मैं एक बार फिर से बताना चाहती हूँ, ठीक है। मुझे लगता है कि अगर ये चैप्टर आपको आ गया तो बाकी आपको ऑडिटिंग में कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ कि आपको ये चैप्टर एकदम अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। तो एक बार फिर से बेटा देख लेते हैं, हम पढ़ रहे हैं chapter risk assessment and internal control. Risk assessment की बात करें तो risk assessment को, risk assessment का मतलब कौन से रिस्क की बात करें बेटा, हम यहाँ ऑडिट रिस्क की बात करें। जब ऑडिटर ऑडिटिंग करने के लिए जाएगा क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन में तो उसको कौन सा रिस्क होगा, उसको ऑडिट रिस्क होगा। अगर मैं ऑडिट रिस्क की बात करूँ तो ऑडिट रिस्क को हमने फर्दर टू पार्ट में कैटेगराइज किया, एक risk of material misstatement और एक डिटेक्शन रिस्क। अब अगर मैं बात करूँ miss risk of material misstatement, तो हमने इस रिस्क को टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया, एक हमारे पास हो गया इनहेरेंट रिस्क और एक हमारे पास हो गया कंट्रोल रिस्क। इनहेरेंट रिस्क बेटा क्यों अराइज होता है, जब क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनल कंट्रोल एग्जिस्ट ना करे तो इनहेरेंट रिस्क अराइज होता है। और मैम कंट्रोल रिस्क कब होता है, जब क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनल कंट्रोल तो है लेकिन इंटरनल कंट्रोल अपने काम को करने में फेल हो जाता है, तो फिर इस केस में कंट्रोल रिस्क अराइज होता है, ठीक है। ओके मैम, फिर अगर मैं बात करूँ रिस्क, ध्यान दीजिएगा, ओके, तो ये हो गया हमारा। अब आगे बात करते हैं डिटेक्शन रिस्क। डिटेक्शन रिस्क का मतलब क्या होता है बेटा, जब ऑडिटर क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन में ऑडिटिंग करने के लिए जाता है तो ऑडिटिंग करते समय बेटा वो ऑडिट प्रोसीजर को परफॉर्म करता है। फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया था एनालिटिकल प्रोसीजर। अब एनालिटिकल प्रोसीजर अगर मैंने आपको बताया था तो मैंने आपसे कहा था फॉर एग्जांपल ऑडिटर को किसी क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन के बुक्स ऑफ अकाउंट्स पे अपना ओपिनियन देना है। तो मान लो एक ऑर्गेनाइजेशन थी, वो पिछले चार सालों से काम कर रही है, फर्स्ट साल फर्स्ट ईयर उसका कोई प्रॉफिट था, सेकेंड ईयर प्रॉफिट उस प्रॉफिट से टेन परसेंट इंक्रीज कर गया, फिर थर्ड ईयर वो प्रॉफिट टेन टेन परसेंट से फिर से इंक्रीज कर गया, फिर टेन परसेंट इंक्रीज कर गया, और इस बार ऑर्गेनाइजेशन ने देखा कि इस बार तो प्रॉफिट बेटा हो गया है उसका बत्तीस परसेंट। अचानक से इतना मार्केट में इतना बूम तो दिख नहीं रहा है, पर इतना बूम क्यों आ गया, अचानक से ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो बढ़ गया। तो ये क्या है, तो यहाँ पे अब ध्यान दीजिएगा, ऑडिटर, ये तो ऑडिट प्रोसीजर है ना, एनालिटिकल प्रोसीजर मैंने आप लोगों को बताया। ऑडिटर ने एक ऑडिट प्रोसीजर को फॉलो किया क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे अपना ओपिनियन देने के लिए। तो ध्यान दीजिएगा, जब ऑडिटर ऑडिट प्रोसीजर को परफॉर्म करता है क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन में अपने ओपिनियन को देने के लिए, और वो लो लेवल के हो, मतलब वो लो लेवल के हो, वो अच्छे से काम नहीं कर पा रहे हैं। जैसे ऑडिटर एक ऑर्गेनाइजेशन में ऑडिटिंग करने के लिए जाता है, उसने ऑडिट सैम्पलिंग की, बिकॉज मैंने आप लोगों को बताया था कहीं पे भी 100% चेकिंग करना पॉसिबल नहीं होता है, बहुत मुश्किल। छोटी ऑर्गेनाइजेशन हो तब तो चल जाता है, बट बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हो तो 100% ऑडिटिंग करना पॉसिबल नहीं होता है, है ना। 100% ऑडिटिंग करना पॉसिबल नहीं होता है। तो बेटे इस केस में क्या होता है, 100% ऑडिटिंग करना पॉसिबल नहीं होता है, तो ऑडिटर ने एक सैंपल साइज निकाल लिया, बट वो सैंपल साइज अप्रोप्रिएट नहीं थे, वो सैंपल साइज ऐसे नहीं थे ताकि जिससे गलतियां निकल के सामने आ पाए। तो ऑडिटर ने एक ऑडिट प्रोसीजर को तो परफॉर्म किया, सैम्पलिंग भी तो ऑडिट प्रोसीजर है, ऑडिट प्रोसीजर को परफॉर्म किया, लेकिन वो ऑडिट प्रोसीजर अच्छा नहीं था, लो लेवल का था, ठीक है, जिसकी वजह से मटेरियल मिसस्टेटमेंट हो गए। देखिएगा डिटेक्शन रिस्क क्या होता है, audit procedure performed by the auditor, ये लो लेवल के हैं, लो लेवल के होने की वजह से failure to detect material misstatement, material misstatement, ठीक है, लो लेवल की वजह से हम अपने मटेरियल मिसस्टेटमेंट को डिटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं ऑडिट रिस्क। क्या मुन्ना इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ रही हैं? क्या बेटे इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ रही हैं? अब मैं आप लोगों की मॉडल उठाना चाह रही हूँ, क्योंकि मैं मॉडल से भी आपको याद कराऊंगी, क्योंकि ये जो कॉन्सेप्ट मैं पढ़ा रही हूँ ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं इसे रिस्क नहीं ले सकती, हो सकता है आपको लगे कि मैम, मैम टाइम खोटी कर रही है, तो कोई बात नहीं बेटा, टाइम खोटी करने दो, बट मैं आपको जब तक मैं सेटिस्फाई नहीं हो जाऊंगी तब तक तो मैं आपको ये पढ़ाऊंगी, ठीक है। तो आपकी बुक पे आ गई मैं, risk assessment and internal control पे, देखिएगा ध्यान से। ऑडिट रिस्क, तो अब आपको पता चल चुका होगा ऑडिट रिस्क में तीन कंपोनेंट्स होते हैं, पता चल गया आप लोगों को कौन से तीन कंपोनेंट्स होते हैं, inherent risk, control risk and detection risk, या फिर हम इसको शॉर्टकट में कह सकते हैं risk of material misstatement and detection risk. तो ऑडिट रिस्क दो चीजों से मिलकर बना होता है, risk of material misstatement and detection risk. फिर रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट तो दो चीजों से मिलकर बना होता है, कौन कौन सा, inherent risk and control risk. I hope कि आप लोगों को ये बात पता चल गई होगी, ठीक है मैम। तो अगर मैं बात करूं, प्लीज देखिएगा ध्यान से, आपकी बुक में क्या कहा, देखो क्या मैंने जो बताया वही कहा क्या, देखिएगा प्लीज ध्यान से, बहुत अच्छे से देखिएगा मुन्ना, प्लीज गड़बड़ मत करिएगा, क्योंकि मैं इस चैप्टर के साथ फिर से बोल रही हूँ एक बार, मैं रिस्क नहीं ले सकती, ठीक है।
Audit risk means the risk that the auditors give an inappropriate audit opinion. मतलब मैंने भी आपको यही बताया था ऑडिट रिस्क का मतलब क्या है। ऑडिट रिस्क का मतलब ऑडिटर को एक रिस्क होता है कि कहीं वो इनअप्रोप्रिएट ओपिनियन ना दे दे जब वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक कर रहा होता है, ठीक है। दस it is the risk that the auditor may fail to express an appropriate opinion in audit assignment, ठीक है। आगे audit risk is a function of the risk of material misstatement and detection risk. Risk ध्यान दीजिए, ऑडिट रिस्क क्या है? Function of the risk of material misstatement and detection risk. From the above it is clear that audit risk equal to what? Audit risk equal to risk of material misstatement, risk of material misstatement, risk of material misstatement and detection risk and detection risk. ध्यान दीजिएगा, रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट क्या होते हैं? Risk of material misstatement may be defined as the risk that the financial statements are materially misstated. अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट मिसस्टेटेड क्यों होंगे? रिस्क किस चीज का? Risk of material misstatement. Material statement का मतलब क्या? फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन ने दी है वो मटेरियली मिसस्टेटेड है। अब क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंशियल स्टेटमेंट मटेरियली मिसस्टेटेड कब होंगे? दो चीजों से होंगे। देखिएगा, the consist of two components describe as follows. एक इनहेरेंट रिस्क की हो सकते हैं की वजह से हो सकते हैं और एक कंट्रोल रिस्क की वजह से हो सकते हैं। Inherent risk, the susceptibility of an assertion about assertion about a class of transaction, assertion about a class of transaction, account balances, disclosure to a misstatement that could be material either individually or when aggregated with other misstatement before consideration of any related controls. Relate, देखो ध्यान से, ये क्यों हो रहे हैं? कह रहे हैं अकाउंट में बैलेंसेस गड़बड़ हो रहे हैं, हम डिस्क्लोजर नहीं दे रहे हैं, या कुछ बहुत सारी चीजें हो रही हैं। क्यों हो रही हैं? Before consideration of related control, related control नहीं है और रिलेटेड कंट्रोल के ना होने की वजह से मिस स्टेटमेंट्स हो रही है। अब ये लैंग्वेज को खुद पढ़ते तो नहीं समझ में आता। एक्चुअली रिलेटेड कंट्रोल का मतलब क्या? इंटरनल कंट्रोल की बात करें, ये कह रहे हैं इंटरनल कंट्रोल नहीं है जिसकी वजह से, जिसकी वजह से जो हम असर्शन कर रहे हैं उस असर्शन में मिस स्टेटमेंट्स आ गई है, मिस स्टेटमेंट्स आ गई है, तो ये क्या है? ये इनहेरेंट रिस्क है। आगे control risk, the risk that a misstatement that could occur in an assertion about a class of transaction. देखिए ध्यान से, assertion about a class of transaction, जैसे मेजरमेंट नहीं हुई, वैल्यूएशन नहीं हुई, क्लासिफिकेशन नहीं हुई, अकाउंट बैलेंस और disclosure and that could be material either individually or aggregate with other misstatements will not be prevented or detected and corrected on timely basis by the entity's internal control. मतलब internal control अच्छा नहीं है जिसकी वजह से यहाँ पे गड़बड़ियाँ आ गई, तो इसको हम लोग बोलते हैं कंट्रोल रिस्क। तो अगर मैं बात करूँ ध्यान देना, ऑडिट रिस्क की अगर मैं बात करूं तो ऑडिट रिस्क का मतलब इनअप्रोप्रिएट ओपिनियन देना ऑडिटर का, ये ऑडिट रिस्क है। ऑडिट रिस्क क्यों दे-, क्यों हो सकता है, ऑडिट कब हो सकता है? एक तो risk of material misstatement का हो सकता है और एक detection risk. Risk of material misstatement दो तरीके से, दो चीज़ों की वजह से होता है, या तो इनहेरेंट रिस्क, इंटरनल कंट्रोल नहीं है, या तो है और वो अच्छा नहीं है। और डिटेक्शन का मतलब ऑडिटर ने जो ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म किए वो शायद सफिशिएंट नहीं है, अप्रोप्रिएट नहीं है, जिनकी वजह से बेटा डिटेक्शन रिस्क अराइज हो जाया करते हैं, ठीक है। आइए बेटा, मिस स्टेटमेंट रेफर्स टू, गुल्लू मैंने बताया miss state, miss statement regarding assertion. अब बेटा वही बात कह रहे हैं, है ना, आप लोग कहोगे कि मैम ये वाली बात कहाँ लिखी है, miss statement refers to assertion. देखिएगा ध्यान से, misstatement refers to a difference between the amount, मतलब अमाउंट मतलब मेजरमेंट और वैल्यूएशन में गड़बड़, classification, presentation, disclosure of a reported financial statement item and amount accordance with the applicable financial reporting framework. Misstatement can arise from error और फ्रॉड, ठीक है। तो ये जो, ये जो अगर, अगर मैं आप लोगों को बात करूं मैम ये असर्शन का मीनिंग क्या होता है, तो बेटा ये जो लिखा हुआ है ना, ये जो लिखा हुआ है मुन्ना, यही असर्शन है, ठीक है। ये जो लिखा हुआ है बेटा, ये जो लिखा हुआ नोट टू में, ये असर्शन की डेफिनेशन है, ठीक है बेटा, ये असर्शन की डेफिनेशन है। आप बच्चों को बहुत बार ऐसा लगता है ना कि असर्शन क्या होता है, तो ये असर्शन की डेफिनेशन है, ठीक है बेटा, तो इसको देख लीजिएगा आप। आगे बढ़ते हैं। Assessment of risk, the assessment of risk is based on audit procedure. बिल्कुल सही बात है, जब ऑडिटर को क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन की एनवायरनमेंट समझ में आ जाती है, तो यहाँ पे देखो ना, यहाँ पे देखो, जब मैंने देखा कि और एक ऑर्गेनाइजेशन में जब मैं देख रही हूँ, जब मैं ये देख रही हूँ कि एक ऑर्गेनाइजेशन में, एक ऑर्गेनाइजेशन में, एक एंटिटी में जब ऑडिटर, जब ऑडिटर ऑर्गेनाइजेशन में ये देख रहा होता है कि ऑर्गेनाइजेशन में रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट है या नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि वो उस क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन की एनवायरनमेंट को रीड कर रहा होता है, है ना। अगर एक ऑर्गेनाइज, एक ऑर्गेनाइजेशन में ऑडिटर ऑडिटिंग करने के लिए जाता है और वो वहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल चेक करता है कि इस ऑर्गेनाइजेशन में रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट है या नहीं है, तो इसका मतलब है कि वो उस ऑर्गेनाइजेशन की ऑडिटिंग, उस ऑर्गेनाइजेशन के एनवायरनमेंट को चेक कर रहा होता है, ठीक है। देखिएगा ध्यान से, assessment of risk, the assessment of risk is based on audit procedure to obtain information necessary for the purpose and evidence obtained throughout the audit. The assessment of risk is mat-, matter of professional judgment rather than a matter of capable precise measurement, ठीक है। तो रिस्क, अब रिस्क कितना अराइज होगा या नहीं होगा ये तो कुछ कहा नहीं जा सकता, ये तो हर व्यक्ति की अपने प्रोफेशनल जजमेंट पे डिपेंडेंट होती है।
आप कहते हैं what is not included in audit risk, what is not included in audit risk. तो ऑडिट रिस्क आपको पता चल गया दो कंपोनेंट से मिलकर बनता है। कौन कौन से दो कंपोनेंट, जल्दी से बताओ कौन कौन से दोनों कंपोनेंट। एक आरएमएम, एक आरएमएम और एक डिटेक्शन रिस्क, है ना, दो चीजों से मिलकर बना होता है। आरएमएम कितनी चीजों से मिलकर बना होता है? एक इनहेरेंट की बात करते हैं, एक इनहेरेंट की बात करते हैं और एक किसकी बात करते हैं, कंट्रोल की बात करते हैं, ठीक है बेटा। आइए आगे मूव करते हैं हम लोग। What is not included in audit risk. तो मुझे पहले तो यहाँ पे मैंने लिख दिया कि what is included in audit risk, ठीक है। अब आगे मूव करते हैं बेटा। ओके, आगे मूव करते हैं बेटा। Audit risk does not include the risk of the that auditor might express an opinion. देखो ऑडिटर क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन में जाता है और वो अपना ओपिनियन देता है कि क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन के financial information true and fair view को रिप्रेजेंट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, कहीं उसमें किसी भी प्रकार की मिस स्टेटमेंट तो नहीं है, कहीं उसमें किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, फ्रॉड और एरर तो नहीं है। इसके अलावा एक ऑर्गेनाइजेशन में ऑडिटर और कुछ भी नहीं चेक करता है। इसके अलावा एक ऑर्गेनाइजेशन में ऑडिटर कुछ भी नहीं चेक करता, ठीक है। देखिएगा, Audit risk does not include the risk that the auditor might express an opinion that the financial statements are materially misstated when they are not. ठीक है, तो ये चीज नहीं। This risk is ordinarily insignificant. For the audit risk is a technical term related to the process of auditing. तो ऑडिट रिस्क रिलेटेड होता है ऑडिट प्रोसेसिंग से। कैसे ma'am? Auditor auditing client organisation के वहाँ जाता है, वो उसके एनवायरनमेंट को समझता है, रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट को देखता है कि है या नहीं है, और बाद में उनको डिटेक्ट करने की कोशिश करता है, ठीक है। तो audit risk is technical term. अब टेक्निकल टर्म मैंने आप लोगों को बता दिया, टेक्निकल टर्म क्या है, रिलेटेड टू द प्रोसेस। कैसा प्रोसेस? प्रोसेस कि हम आरएमएम कर रहे हैं और हम डिटेक्शन कर रहे हैं। आई होप कि अब तो आपको रट गया होगा। Of auditing, it does not refer the auditor's business risk such as loss from litigation. Auditor आपको ये नहीं बताएगा कि आप भविष्य में लॉस, लॉस खाने वाले हो। आपको ऑडिटर ये नहीं बताएगा कि ऑर्गेनाइजेशन तो, अ, अ, मुकदमा हार जाएगी। ऑडिटर ये नहीं बताएगा ये ऑर्गेनाइजेशन तो बहुत बढ़िया काम कर रही है। ऑडिटर को इन सभी चीज़ों से कोई मतलब नहीं। ऑडिटर एक क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन के फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को चेक करता है और चेक करने के बाद वो उस पर अपना ओपिनियन देता है। इसके अलावा और कुछ भी नहीं। ये चीज़ को आप ध्यान देना। आपके एग्जाम में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आ सकता है कि क्या एक ऑर्गेनाइजेशन में ऑडिटर जब ऑडिटिंग करने के लिए जाता है तो लॉस फ्रॉम लिटिगेशन पे भी वो अपना रिमार्क देता है। क्या एडवर्स पब्लिसिटी, आप गलत एडवर्टीजमेंट कर रहे हो क्या, इस पे भी वो आपको रिमार्क देता है।
Other other events arising in connection with the audit, कि भविष्य में आपको लॉस हो जाएगा, क्या इस पर भी ऑडिटर अपनी टिप्पणी देता है? नहीं, ऑडिटर टिप्पणी देता है कि ये फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो बनाए गए हैं वो एप्लीकेबल एफआरएफ के थ्रू बनाए गए हैं या नहीं बनाए गए। ये फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन में कोई मटेरियल मिसस्टेटमेंट तो नहीं है, और अगर है मटेरियल मिसस्टेटमेंट तो वो ड्यू टू फ्रॉड और एरर है। एरर है मैनेजमेंट को बोलो सही कर दे, फ्रॉड है मैनेजमेंट को बोलो वो बताए, और मैनेजमेंट अगर नहीं उनको सही कर रहा है तो फिर सेंट्रल गवर्नमेंट को बता दो, ठीक है। मैंने आप लोगों को फ्रॉड चैप्टर में बता रखा है, ठीक है। अच्छा, मैं आपको एक चीज और बताती हूँ, एक शब्द यूज करते हैं टीसीडब्ल्यूजी, है ना। अब मैंने आप लोगों को वैसे तो अभी इस पे एक स्टैंडर्ड करवाना है, बट अभी बता देती हूँ। टीसीडब्ल्यूजी और मैनेजमेंट, ये तो दो शब्द हैं, ये कहाँ यूज किए जाते हैं बेटा? तो टीसीडब्ल्यूजी होती है, ये लॉन्ग टर्म विजन को बताता है, जो क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन है ये उनके विजन को बताता है कि क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन का विजन क्या होगा। मैनेजमेंट जो है, मैनेजमेंट जो काम करती है वो इम्प्लीमेंटिंग, जैसे टीसीडब्ल्यूजी ने विजन डिसाइड किया और उस पर स्ट्रेटजीज बनाए और मैनेजमेंट उन स्ट्रेटजीज को इम्प्लीमेंट करवाता है, बस यही फर्क है। वैसे मोस्ट ऑफ द टाइम हम टीसीडब्ल्यूजी एंड मैनेजमेंट को एक दूसरे की जगह पे यूज कर लेते हैं, but TCWG basically vision decide करता है और हमारे लिए स्ट्रेटजीज बनाता है, और जो मैनेजमेंट है वो उन स्ट्रेटजीज को इम्प्लीमेंट करवाता है। हालांकि ये दोनों ही टॉप मैनेजमेंट के लिए यूज किए जाते हैं, ठीक है, ये कंपनी के टॉप मैनेजमेंट होते हैं। तो I hope कि आपको इतनी बातें समझ में आई होंगी, ठीक है। आगे मूव करते हैं। Risk of material misstatement at two levels, two levels ध्यान दीजिएगा। एक ओवरऑल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन हमारे गलत है, सब कुछ गलत है, या फिर कुछ जगहों पे कुछ ट्रांजेक्शन में मिस्टेक है। तो देखिएगा ध्यान से, risk of material misstatement at two levels, risk of material misstatement at two level. फिर से मैं जब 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 मैं आर एम एम लिखूंगी तब तब मैं दो चीज़ों को ध्यान में रखूंगी। जल्दी से बताओ, मैंने आर एम एम में दो चीज़ों को, कौन कौन से दो चीज़ों को बताया? एक इनहेरेंट को बताया, एक इनहेरेंट को बताया, मैं I H लिख देती हूँ, ठीक है, इनहेरेंट को और एक कंट्रोल को, ठीक है बेटा, ध्यान रखिएगा। तो इन अगर मैं बात करूँ रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट, तो मैंने उसको फर्दर टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया। एक तो ओवरऑल फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल पे मिस्टेक हो सकती है, गलत हो सकता है, और एक कुछ ट्रांजेक्शन पे असर्शन लेवल पे हो सकता है, ठीक है। देखिएगा, risk of material misstatement at the overall financial statement level refers to risk of material misstatement that relate persuasive to the financial statement as whole and potentially affect the many assertion, ठीक है, affect the many assertion. तो असर्शन का मतलब मैंने आपको बताया है, मेजरमेंट, वैल्यूएशन, है ना, सभी चीजें बताई हैं, ध्यान दीजिएगा। तो हमारे जो पूरे के पूरे financial overall financial statement level जो है वो सब गलत है, मतलब मेरा जो पूरा का पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो सबका सब गलत है। जो मिस्टेक्स हैं, जो एरर्स हैं, जो फ्रॉड है वो हर जगह है, ठीक है, हर जगह फैले हुए हैं। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ओवरऑल। देखिए ध्यान से, Risk relating to overall financial statement and दूसरा होता है असर्शन लेवल। ध्यान दीजिएगा, risk of material misstatement at the assertion level are assessed in order to determine the nature, timing and extent of further audit procedure necessary to obtain sufficient appropriate audit evidence. This evidence enables the auditor to express an opinion on the financial statement. Um, low level के प्रोसीजर हम परफॉर्म कर रहे हैं जिसकी वजह से कुछ जगहों पे हमारे रिस्क अराइज हो जाते हैं, कुछ ट्रांजेक्शन्स को हम चेक नहीं कर पाए, कुछ ट्रांजेक्शन्स हमसे चेक करने से रह गई, तो जिनकी वजह, उनकी वजह से जो रिस्क अराइज होते हैं वो हमारे लिए होते हैं असर्शन लेवल और क्लास ट्रांजेक्शन रिस्क, ठीक है। फिर वही बात आती है components of risk, inherent risk and control risk. मैंने आप लोगों को बता दिया इनहेरेंट रिस्क का मतलब है जब हमारे ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनल कंट्रोल है ही नहीं तो ये कौन से रिस्क होते हैं, इनहेरेंट रिस्क। कंट्रोल रिस्क क्या होते हैं, इनहेरेंट इंटरनल कंट्रोल तो है लेकिन इंटरनल कंट्रोल इफिशिएंट नहीं है, इंटरनल कंट्रोल तो है लेकिन इंटरनल कंट्रोल इफिशिएंट नहीं है, तो इसकी वजह से जो रिस्क अराइज होते हैं वो कौन से होते हैं बेटे, कंट्रोल रिस्क। एक बार रीड कर लेती हूँ, रीड करने में क्या जाता है, जाना मत, जितनी ज़्यादा बार सुनोगे उतना ज़्यादा आपको याद हो जाएगा। मैं बार बार आपको इसीलिए पढ़ा रही हूँ क्योंकि ये कॉन्सेप्ट आपके लिए है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। देखिए ध्यान से, inherent risk, inherent risk, inherent risk, inherent risk higher for some assertion and related class of transactions, account balances and disclosures than for others. For example, it may be higher for complex calculation. नहीं, ऊपर लिखा inherent risk and control risk are entities risk, entities risk. ये इंटरनल, ये एंटिटी के रिस्क हैं, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको ये भी क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस में पूछ सकते हैं, रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट क्यों होते हैं, ये किसके कारण की वजह से होते हैं, किसकी गलती की वजह से होते हैं बेटा, ये एंटिटी की गलती की वजह से होते हैं। जो आरएमएम होते हैं वो किसकी गलती की वजह से होते हैं बेटा, एंटिटी की गलती की वजह से होते हैं, मैनेजमेंट की गलती की वजह से होते हैं, इंटरनल कंट्रोल हमारा अच्छा नहीं है इसकी वजह से होते हैं। और डिटेक्शन रिस्क क्यों होते हैं बेटा, ऑडिटर के काम की वजह से होते हैं। तो डिटेक्शन रिस्क जो रिलेटेड होते हैं वो ऑडिटर के काम से रिलेटेड होते हैं, एंड जो आरएमएम होते हैं वो किससे रिलेटेड होते हैं बेटा, ये क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड, एंटिटी से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको एक मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो प्लीज़ इसको अच्छे से पढ़ के जाना, ठीक है। अगर आप लोग लिख रहे हो अपनी कॉपी में इसको तो आप अपनी जगह पे लिख भी सकते हो, ठीक है। ये चैप्टर बहुत टेक्निकल है, ध्यान दीजिएगा। Inherent risk is higher for some assertion and related class of transactions, account balances and disclosures than for others. For example, it may be higher for complex calculation. External circumstances giving rise to business risk may be influence inherent risk. For example, technological development might make a particular product obsolete. Factors in the entities and environment may also influence the inherent risk. Factors and its environment. Factors and its environment may also influence the inherent risk related to specific assertion.
Control risk, control risk is a function of, of the effectiveness of the design, implementation and maintenance of internal control. मतलब कंट्रोल रिस्क क्यों होते हैं? क्योंकि मैनेजमेंट ने, इंटरनल कंट्रोल ने अपने पॉलिसीज को सही से डिज़ाइन नहीं किया, या सही से डिज़ाइन किया लेकिन उसको इम्प्लीमेंट नहीं करवाया, जिसकी वजह से रिस्क राइज होते हैं, तो उनको हम लोग क्या बोलते हैं? कंट्रोल रिस्क बोलते हैं। हम्म। फिर आता है risk of material misstatement equal to inherent risk into control risk, ठीक है, okay. And audit risk equal to inherent risk, control risk and detection risk, ठीक है। ऐसे 315 बात करता है। आइए डिटेक्शन रिस्क की बात करते हैं। डिटेक्शन रिस्क क्या होता है? डिटेक्शन रिस्क का मतलब the risk that procedure performed by the auditor to reduce audit risk to an acceptably low level will not detect misstatement that exist and that could be material either individually or when aggregated, ठीक है। आइए बेटा, अब इस चैप्टर में हमारा एक एसे भी कवर हो रहा है, एसए 315, एसए 315 कवर हो रहा है, identifying assessing the risk of material misstatement, SA पंद्रह, एसए 315 कवर हो रहा है। देखिएगा objective of auditor as per SA 315, SA 315 क्या है? Identifying and assessing the risk of material misstatement. SA 315 है identifying and assessing the risk of, risk of material misstatement. तो ये क्या कहता है, ये ऐसे क्या कहता है, प्लीज देखिएगा ध्यान से। Objective of auditor as per SA 315, identifying and assessing the risk of material misstatement through understanding the entities and its environment. तो मैंने आपको कहा था RMM risk of material misstatement का मतलब हम आरएमएम और डिटेक्शन दो की बात करेंगे। आरएमएम में हम इनहेरेंट और कंट्रोल को चेक करते हैं, तो एंटिटी के एनवायरनमेंट को ही तो बेटा रीड कर रहे थे हम। तो वही बात लिखो बेटा, ऐसे में लिख दी, क्या लिखा है ऐसे में देखिएगा, identifying and assessing the risk of material misstatement through understanding the entity and its environment. The object of the auditor is to identify and assess the risk of material misstatement whether due to fraud or error at the ti-, at the financial statement and assertion level. At the financial statement मतलब पूरी जगहों पे रिस्क है, या असर्शन लेवल किसी एक ट्रांजैक्शन पे है। Through understanding the entity and its environment including the entity's internal control Thereby providing a basis for designing and implementing responses to the assessed risk of material misstatement. This will help the auditor to reduce the risk of material misstatement. ठीक है, तो ऐसे 315 क्या कहता है? Assessing the risk of material misstatement. ठीक है, तो कैसे करेंगे हम? क्लाइंट ऑर्गेनाइजेशन के फर्स्ट ऑफ ऑल एनवायरनमेंट को समझेंगे और एनवायरनमेंट को समझ के फिर हम उस पर अप्रोप्रिएट ऑडिट प्रोसीजर को परफॉर्म करेंगे। अच्छा, identifying and assess the material misstatement कितने तरह के हो सकते हैं बेटा? मैंने इनको टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया। एक तो हो सकते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल या हो सकते हैं एक असर्शन लेवल पे। ठीक है, खैर तो बेटा आज के लिए हम इतना ही पढ़ेंगे। आज के लिए बेटा हम इतना पढ़ेंगे, यहाँ तक का पढ़ेंगे। आज इतना रिवाइज करो, तैयार करो, ठीक है। नेक्स्ट मतलब आज हमने बस यहीं तक पढ़ा। Identify and assess the risk of material misstatement, ये हम लोग अभी नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है बेटा।